इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं कार इंश्योरेंस के renewal tips बताने वाला हूं कि कैसे रिन्यू अगर होता है, क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। नॉर्मली ये होता है कि नई कार के ऊपर आपको वन प्लस थ्री का इंश्योरेंस मिलता है, एक साल का ऑन डैमेजेस होता है और तीन साल के लिए थर्ड पार्टी होता है, यानी कि 2nd year से आपको रिन्यू कराना पड़ता है। अब लोगों के माइंड के अंदर सवाल ये आता है कि भाई ऑनलाइन कराए या जहाँ से हम लोगों ने गाड़ी यहाँ पे छुड़वाई है, शोरूम हो गया, डीलर हो गया, उनके थ्रू आप रिन्यू कराना चाहते हैं। तो इस वीडियो के अंदर भाई सब कुछ आपको डिटेल के अंदर जानने को मिलेगा, तो प्लीज़ पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा और जितनी भी सपोर्टेड लिंक्स होगी, कंपैरिजन लिंक्स होगी, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो भाई पहले बात करते हैं हमारे इंडिया के अंदर इंश्योरेंस जो है कौन सा कंपलसरी है। तो देखिए वैसे तो सिर्फ और सिर्फ थर्ड पार्टी इंश्योरेंस यहाँ पे कंपलसरी है, यानी कि अगर आप ऑन डैमेजेस का प्रीमियम यहाँ पे नहीं भरते, ऑन डैमेजेस का इंश्योरेंस नहीं लेते तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भाई थर्ड पार्टी तो आपको लेना ही पड़ेगा। थर्ड पार्टी में ये होता है कि अगर आपकी गाड़ी से किसी को अगर आप ठोकते हो तो सामने वाली पार्टी को यहाँ पे क्लेम मिलता है। साथ में भाई यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग फैक्टर बताना चाहूंगा, थर्ड पार्टी इंश्योरेंस का जो भाई प्रीमियम होता है, आप वो चाहे किसी भी कंपनी से करवा लो, सभी का प्रीमियम यहाँ पे सेम आएगा, क्योंकि IRDA ने वो यहाँ पे फिक्स कर रखा है। तो आपका जो भी गाड़ी का मॉडल नंबर वगैरह आप डालोगे, किसी भी कंपनी के पास में चले जाओ, हमेशा वो प्रीमियम आपका फिक्स आने वाला है। और भाई जो ऑन डैमेजेस प्रीमियम होता है उसके अंदर अगर आपकी गाड़ी चोरी होती है, डैमेज होती है, उन सभी केस में आपको यहाँ पे इंश्योरेंस मिलता है। अब गाइस इंश्योरेंस को भाई रिन्यू कराने से पहले कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना जरूरी है। पहला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है IDV value of the car, और आपका जो प्रीमियम होता है वो इसी के ऊपर डिसाइड होता है। आईडीवी वैल्यू क्या होती है, आपकी कार के ऊपर डेप्रिसिएशन लगता रहता है। अब इसको अगर चेक करना चाहते हो आप तो एक लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे सिंपली आपको अपना व्हीकल टाइप, अपना स्टेट, ईयर, कौन से मंथ में आपने खरीदा, कौन सा मेकर है आपकी कार का, वेरिएंट कौन सा है, ये सब जैसे आप डालोगे ना तो आपको अपनी कार का ना एक आईडीवी वैल्यू यहाँ पे मिल जाता है। और भाई अगर पांच साल से ज्यादा पुरानी अगर आपकी कार हो जाती है तो 50% का आपका डेप्रिसिएशन लगना चालू हो जाता है। अब गाइस आईडीवी वैल्यू की खास बात क्या है कि इस आईडीवी वैल्यू को आप इंक्रीज भी कर सकते हो और डिक्रीज भी कर सकते हो। अगर आपने इस वैल्यू को यहाँ पे इंक्रीज किया तो आपका प्रीमियम भी यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा, अगर आपने डिक्रीज किया तो आपका प्रीमियम भी डिक्रीज हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा ये एक मैक्सिमम वैल्यू है। अगर आपकी कार चोरी हो जाती है या टोटल डैमेज हो जाती है तो केवल मैक्सिमम इतनी ही लायबिलिटी जो है इंश्योरेंस कंपनी आपको देने वाली है। तो कभी भी ध्यान रखिएगा, गलती से इसको रिड्यूस मत कीजिएगा और काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज भी मत कीजिएगा। आपकी एक्चुअल के अंदर कार की जो आईडीवी वैल्यू है वही सिंपली उसी को लेकर आपको हमेशा अपना प्रीमियम जो है यहाँ पे डिसाइड करना चाहिए। इसके अलावा गाइस दूसरा जो फैक्टर होता है वो होता है एनसीबी डिस्काउंट। एनसीबी डिस्काउंट क्या होता है, अगर आप यहाँ पे जो है क्लेम नहीं करते किसी साल और लगातार अगर आप क्लेम नहीं करते पांच सालों तक तो आपको 50% का एनसीबी डिस्काउंट मिलता है।
यानी कि ये 2nd year से लगना चालू हो जाता है। मान लीजिए आपने फर्स्ट ईयर कोई भी क्लेम नहीं किया तो आपको मिल जाएगा 20%, फिर 2nd year भी आपने नहीं किया फिर मिल जाएगा आपको 25, 3 साल नहीं किए फिर 35, फिर 45 और 5 साल तक अगर आप कोई क्लेम नहीं करते तो ये 50% हो जाता है। और भाई आप कोई सी भी कंपनी से क्यों ना ले लो, आपको हमेशा एनसीबी डिस्काउंट यहाँ पे मिलने वाला है। यानी कि जब भी आप यहाँ पे जो है चेक भी करते हो अपना प्रीमियम तो हमेशा ये आपको पूछेगा क्या आपने पहले कभी जो इंश्योरेंस क्लेम कर रखा है या आपकी लास्ट जो पॉलिसी थी उसके अंदर कितना एनसीबी डिस्काउंट है। तो भाई इस टेबल के अकॉर्डिंग जो है आप अपना एनसीबी डिस्काउंट सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे भाई एक तगड़ी प्रो टिप देना चाहूंगा, कई बार लोग गलती ये करते हैं अगर पांच हजार रुपए का भी नुकसान हुआ है तो उसके, उसके लिए जो है इंश्योरेंस क्लेम करने लग जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान रखना है इंश्योरेंस अगर आपने क्लेम किया वो भी छोटी अमाउंट के लिए तो आपका भाई एनसीबी डिस्काउंट भी चला जाएगा। तो नेक्स्ट ईयर जब आप रिन्यू करोगे अपने इंश्योरेंस को तो आपको एनसीबी डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तो भाई क्लेम करने से पहले अपनी एनसीबी डिस्काउंट की कॉस्ट को भी जरूर कैलकुलेट कर लेना। तीसरा गाइस इसमें मेन फैक्टर आता है आपका जीरो डेप्रिसिएशन, जिसको हम लोग बम्पर टू बम्पर भी बोलते हैं और ये एप्लीकेबल होता है न्यू कार्स के ऊपर। मोस्टली आपको 5 साल तक ये मिलता है। जैसे आप अपनी नई गाड़ी छुड़ाते हैं 5 साल तक आप जीरो डैप को कंसिडर कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखिएगा ये एक बड़ा फैक्टर होता है आपके प्रीमियम को इंक्रीज करने का। जब भी जीरो डैप को आप सेलेक्ट करेंगे तो आपका प्रीमियम ऑलमोस्ट यहाँ पे डबल हो जाता है। जैसे आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं अभी मेरा प्रीमियम जो है केवल 4 से 5 हजार की रेंज में आ रहा है, लेकिन जैसे मैं जीरो डैप के ऊपर क्लिक करूंगा वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। अब भाई जीरो डैप का यहाँ पे मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए जब भी गाड़ी आपकी ठुकती है तो आप जब रिपेयर कराने जाते हैं तो उसके अंदर जो भी भाई पार्ट लगते हैं उसके ऊपर लगता है डेप्रिसिएशन। तो अगर यहाँ पे मैं ग्लास वाले पार्ट की बात करूँ तो वहाँ पे कोई भी डेप्रिसिएशन नहीं लगता है, लेकिन जो फाइबर ग्लास के कंपोनेंट होता है उसके ऊपर 30% और rubber, nylon, plastic, airbag, tyre, tubes, batteries, इन सभी के ऊपर 50% का डिडक्शन लगता है। और जैसे जैसे आपकी कार पुरानी होती जाएगी, अगर मान लीजिए 5 साल से ज़्यादा पुरानी अगर आपकी कार हो गई तो आपके ऊपर 50% का डेप्रिसिएशन लगना चालू हो जाएगा। यानी अगर कोई पार्ट यहाँ पे डलता है आपकी गाड़ी के अंदर, मान लीजिए आपकी गाड़ी का बोनट, अ, जो है टूट चुका है, उस, उसको रिप्लेस किया जा रहा है, टायर को रिप्लेस किया जा रहा है, तो भाई जितना डेप्रिसिएशन लग रहा है ना उतना पैसा आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा। लेकिन भाई इस जीरो डैप का यहाँ पे कमाल क्या है कि यहाँ पे जो डेप्रिसिएशन लग रहा है, अगर आपकी नई गाड़ियां है भाई तो उसके अंदर अगर आप जीरो डैप ऐड करवा लेते हो तो यहाँ पे आपको अपनी जेब से कोई भी एक्स्ट्रा पैसा पे नहीं करना पड़ेगा इन पार्ट्स का, वरना फिर डेप्रिसिएशन का जो डिफरेंस अमाउंट होगा वो आपको हमेशा पे करना होगा। इसके अलावा गाइस आपकी जो गाड़ी होती है उसका जो इंश्योरेंस यहाँ पे आपको जो बाय डिफॉल्ट दिया जाता है, जहां से भी आप गाड़ी छुड़वाते हैं तो उसके अंदर बहुत सारे जो है यहाँ पे एड ऑन्स कवर होते हैं, कुछ के लिए नेसेसरी होते हैं, कुछ के लिए ये अननेसेसरी यहाँ पे एड ऑन्स होते हैं। तो यहाँ पे भी आप अपना प्रीमियम बचा सकते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ तो रिटर्न टू इनवॉइस कवर, इसके अंदर अगर मान लीजिए आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है तो आपको इनवॉइस वैल्यू मिल जाती है, original invoice value instead of the IDV value. इसके अलावा भाई इसके अंदर 24/7 रोड साइड असिस्टेंट होता है। कहीं पे अगर आपकी बीच रास्ते में गाड़ी खराब हो गई तो ये एड ऑन अगर आपने ले रखा है, कंपनी के अंदर फोन करो, आपका टायर चेंज करने के लिए आ जाएंगे, पेट्रोल भरने के लिए आ जाएंगे।
इंजन प्रोटेक्शन कवर की बात करो तो यहाँ पे इंजन से रिलेटेड जो भी यहाँ पे चीज़ें होती है वो यहाँ पे प्रोटेक्टेड होती है। तो भाई ये एड ऑन अगर आप कराओगे तो आपका प्रीमियम ऑब्वियसली बात है इंक्रीज होता जाएगा। तो यहाँ पे आपको देखना है कि ये एड ऑन जो है आपके लिए नेसेसरी है कि नहीं है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे एक कंपलसरी कवर भी होता है जो कि पर्सनल एक्सीडेंट कवर होता है पंद्रह लाख रुपए का। तो देखिए जब भी आप यहाँ पे थर्ड पार्टी प्लान लेते हैं या कॉम्प्रेहेंसिव प्लान भी लेते हैं तो उसके अंदर आप देख सकते हैं जब भी आप चेकआउट करना चाहेंगे किसी भी कंपनी के साथ में तो वो आपको एक पर्सनल एक्सीडेंटल कवर ऑफर करने वाला है जो कि मैंडेटरी होता है। लेकिन यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कई लोगों के पास में कुछ ऐसे डेबिट कार्ड्स होते हैं, क्रेडिट कार्ड्स होते हैं जहाँ पे ऑलरेडी उनको मिला होता है अच्छा खासा। टर्म प्लान में भी ये चीज़ें आजकल मिलती है। तो आपको चेक करना, अगर आपको मिला हुआ है तो इसको भाई एड ऑन करने की जरूरत नहीं है। इससे आपका ऑब्वियसली बात है 500 से 600 रुपए तक का भी प्रीमियम आपका बच जाएगा। इसके अलावा भाई आपको देखने की कैशलेस गैराजेस कितने मेरे नियर बाई लोकेशन के अंदर, क्योंकि क्या होता है जब भी आपकी गाड़ी ठुकेगी आपको क्लेम वगैरह करना है तो सबसे पहले आपकी गाड़ी को कैशलेस यहाँ पे नेटवर्क फैसिलिटी में ही दिया जाएगा। तो आपको चेकआउट करना है कि कौन कौन से गैराजेस या ऑथराइज जो सेंटर है मेरी गाड़ी के वो इस कंपनी के साथ में यहाँ पे टाइप है। इसके साथ में गाइस आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जो कंपनी को आप चूज कर रहे हो उसका क्लेम सेटलमेंट रेशियो क्या है। तो यहाँ पे मेरे पास में आईआरडीए की जो है आईसीआर रिपोर्ट है। इसका मतलब यह है कि एक कंपनी ने यहाँ पे एक साल के अंदर कितना प्रीमियम लिया है और उस प्रीमियम के अमाउंट में से कितना यहाँ पे एज ए क्लेम यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी कंपनी आपको मिल जाएगी। ये पीडीएफ की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो एको का आप देख सकते हैं 86% है, बजाज का देख सकते हैं आप 74% है। तो भाई ये ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, इसका मतलब है कंपनी लॉस के अंदर जा रही है। जैसे कि 136 हो गया नावी का, या फिर लेट सपोज अगर कम भी है, बहुत कम भी है, तो इसका मतलब है कि क्लेम भी यहाँ पे रिजेक्ट हो रहे हैं। तो आपको एक आइडल देखना है कि एटलीस्ट जो है 70 अबाव और यहाँ पे जो है 90 के नीचे होना चाहिए, तो एक काफी अच्छा खासा क्लेम सेटलमेंट रेशियो माना जा सकता है। अब गाइस बात करते हैं कि भाई आपको कार के इंश्योरेंस को रिन्यू कैसे करना है। पहली चीज, अगर आप मान लीजिए अपनी पहले वाली कंपनी से सेटिस्फाइड है जहां से आपको पहले से यहाँ पे इंश्योरेंस मिला हुआ था, तो उस सेम कंपनी के साथ में आप कंटिन्यू कर सकते हैं। एग्जाम्पल देना चाहूंगा, आजकल क्या होता है, मान लीजिए अगर आपने मारुति सुजुकी की अगर आपके पास में गाड़ी है तो मारुति सुजुकी ने अपना पूरा डेडिकेट पोर्टल बना रखा है। यहाँ पे कुछ नहीं करना, आप अपना पॉलिसी नंबर, अपना व्हीकल नंबर डालिए और एक क्लिक के अंदर आप रिन्यू वगैरह करवा सकते हो। मतलब भाई कोई भी आपको शोरूम वोरूम जाने की यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन भाई इसके पहले आपको मेक श्योर करना है प्रीमियम के बारे में कि भाई कितना प्रीमियम आ रहा है। तो भाई उसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा आप चाहो तो एको की साइट से यहाँ पे जो है प्रीमियम को चेकआउट कर सकते हो। पॉलिसी बाजार भी आपको ये ऑफर करता है, फ़ोन पे भी आपको ऑफर करता है। तो ये जितनी भी यहाँ पे मल्टीपल साइट्स है, पहले आपको चेक करना चाहिए कि मेरे को कितनी आईडीवी वैल्यू के ऊपर कितना यहाँ पे मेरे को प्रीमियम भरना पड़ रहा है और उसके साथ में मेरे को क्या क्या बेनिफिट्स मिल रहे हैं। तो भाई मेजरली आपका जो प्रीमियम बनने वाला है वो हमेशा आईडीवी वैल्यू के ऊपर ही बनने वाला है। तो जो कंपनी सबसे अच्छी आईडीवी वैल्यू, सबसे कम प्रीमियम के ऊपर, सबसे बढ़िया क्लेम सेटलमेंट रेशियो के साथ में आपको प्रोवाइड करती है, तो भाई उन्हीं को आपको बेसिकली यहाँ पे कंसिडर करना चाहिए। और साथ में अगर आप चाहे तो अपने डीलर से भी जो है प्राइसिंग वगैरह चेक कर सकते हैं, लेकिन हमेशा आपको जो है कंपैरिजन जरूर कर लेना चाहिए कभी भी अपने इंश्योरेंस को रिन्यू कराने से पहले।
So guys hope you like this video, all supported link in the description box. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.